नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं भारत के लिए ये जो खाड़ी देश हैं वो इतने ज़्यादा इम्पोर्टेंस क्यों रखते हैं, ये एक क्वेश्चन हमारे सामने आता है। और ये क्वेश्चन सामने क्यों आया, क्योंकि अभी हाल ही में जैसे आपने देखा भारत के अंदर जो न्यूज़ चैनल के ऊपर स्पोक पर्सन, BJP की जो स्पोक पर्सन है Nupur Sharma, उनके द्वारा कंट्रोवर्शियल रिमार्क कर दिया गया था, जो इस्लाम है या फिर कहें कि Prophet मोहम्मद है, उनके ऊपर कुछ कंट्रोवर्शियल टिप्पणी कर दी गई थी, जिसके चलते जो ये खाड़ी जो देश है इन्होंने अपनी आपत्ति जताई और इन्होंने कहा कि भाई BJP को या फिर कहें कि भारत को माफी मांगनी चाहिए पब्लिक प्लेटफॉर्म पे आके। तो इसके चलते जैसे ही ये बात बोली गई, BJP ने तुरंत एक्शन लेते हुए जो Nupur Sharma है और साथ ही साथ नवीन जिंदल, इन दोनों को पार्टी से बाहर कर दिया। भाई इतना जल्दी एक्शन लेना, तो अब यहां पर एक सवाल हमारे सामने ये आ जाता है कि क्या इतने इंपॉर्टेंस रखते हैं खाड़ी देश भारत के लिए? और दूसरा क्वेश्चन ये भी आता है, क्या भारत झुक गया इन देशों के आगे? तो इन सब चीजों को हम इस वीडियो के अंदर बहुत अच्छे से कवर करेंगे। और आपके सामने यहाँ पर कुछ इमेजेस मैंने लगा रखी हैं, आप ये देखिए ना, पैसे हो गया, ये क्रूड ऑयल हो गया, और यहाँ पर आप ये देखेंगे ट्रेड हो गया। तो ये सारा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारा और जो ये खाड़ी देश है इनके बीच में। तो एक एक करके इनको अच्छे से डिस्कस करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी देखिए ये जो बातें हैं, मैं मैंने अपना क्रेडिट दे देता हूं कि भाई मैंने कहां से ली हैं ये सारी की सारी जो बातें हैं, the Indian express जिन्होंने एक बहुत अच्छा आर्टिकल लिखा, वहीं से मैं आप लोगों को ये एक्सप्लेन कर रहा हूं, जिसमें बताया गया why the Gulf matters for India. Tension ना लेना, ये इंग्लिश में, हिंदी में भी मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। ओके, ऊपर हिंदी में, ऊपर इंग्लिश में और नीचे यहाँ पर आप देखेंगे हिंदी में। तो क्या हुआ है, 5 जून यानी संडे को जो BJP है उन्होंने जो अपना नेशनल spokesperson Nupur Sharma, इनको भैया सस्पेंड कर दिया और पार्टी से बाहर कर दिया दिल्ली के जो स्पोक पर्सन है Naveen Kumar Jindal को। और ऐसा क्यों किया? क्योंकि इन्होंने कमेंट कर दिया था इस्लाम और Prophet मोहम्मद पर। तो ये जैसे ही इन्होंने किया, ऑब्वियसली भारत के अंदर तो इनका विरोध स्टार्ट हो गया था, लेकिन जैसे ही जो तीन कंट्रीज हैं, जो Gulf region की जो तीन कंट्रीज हैं, उन्होंने जो Indian ambassadors हैं उनको बुलाया और उनको कहा कि भैया हम आपके जो पार्टी के द्वारा, यानी जो भारत के अंदर जो BJP है उनकी जो स्पोक पर्सन है Nupur Sharma के द्वारा किए गए जो टिप्पणी है उनके ऊपर हम अपने आपत्ति जताते हैं। और उन्होंने कहा कि डिमांड की एक पब्लिक सॉरी या फिर अपोलोजाइज करने की भारत की तरफ से कि वो माफी मांगे आकर भारत में। और जैसे ही ये बात निकल कर आती है, BJP ने तुरंत एक्शन लिया अपने लीडर्स के खिलाफ, और जैसे ये एक्शन लिया जाता है तो ये बताता है सिग्निफिकेंस ऑफ Gulf region कि भाई कितना ज्यादा जो गल्फ जो देश है वो कितना इंपॉर्टेंट है भारत के लिए। अब यहां से हम जूइश जो एक जो देश है इसराइल, इनको अगर हम हटा देते हैं तो यहाँ पर जो देश बच जाते हैं, दस जो देश बच जाते हैं जो कि Gulf region यानी इसमें आते हैं, जैसे कि Saudi Arabia, Qatar, Iran, Iraq, Bahrain, Kuwait, UAE, Oman, Jordan, Yemen, इन ये जो सारे देश अगर मिल जाते हैं तो ये वन फिफ्थ वर्ल्ड की वन फिफ्थ जो मुस्लिम कम्युनिटीज है या पॉपुलेशन है उनको रिप्रेजेंट करते हैं और सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट वॉइस है भैया इन सब की, तो ध्यान रखना। तो इन्होंने जैसे ही अपनी आपत्ति जताई, BJP ने तुरंत एक्शन ले लिया। तुरंत एक्शन क्या लिया, अपने जो spokesperson है उनको भैया हटा दिया कि जाओ भैया हम आपको अपनी पार्टी में नहीं रखते हैं, सस्पेंड कर दिया। अब बात आती है कि why is the region important for India, Bharat के लिए शायद क्षेत्र जो है वो इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। देखिए कुछ रीजन है जिनके ऊपर ये बहुत ज्यादा हमारे सामने इंपॉर्टेंस निकल कर आती है। तो यहां पर देखिए, India has enjoyed centuries of good relations with countries like Iran हो गया। हम बहुत सदियों से ईरान के साथ हमारे बहुत अच्छे संबंध रहे हैं, हमारे रिलेशन रहे हैं। देखिए जो एक छोटा सा एक आप देखेंगे ना गैस रिच नेशन है Qatar, लेकिन इसके बावजूद भी जो ये Qatar है भारत के बहुत ज्यादा करीब है और वो India जो है यानी जो भारत है वो इन सब देशों के साथ बहुत, ये जो Gulf Countries है इनके साथ बहुत बढ़िया रिलेशन बनाए रखे हुए काफी टाइम से। और ये सब चीजें क्यों हो रही हैं, इसके दो रीजन हैं। तो देखिए क्यों, मतलब इतने अच्छे रीजन क्यों है हमारे देश के और हमारे जो इन Gulf Countries के साथ इतने महत्वपूर्ण क्यों है, इनके दो रीजन हमारे सामने निकल के आते हैं। एक तो ऑयल एंड गैस वाला है कि जो हम यहाँ से तेल और नेचुरल गैस मंगाते हैं। दूसरा है हमारे सामने ट्रेड। और इनके अलावा दो और रीजन की अगर मैं बात करूं तो हमारे देश के जो भारतीय हैं नागरिक, भारतीय नागरिक है, वो काफी ज्यादा जनसंख्या के अंदर जो इन Gulf Countries के अंदर बसे हुए हैं, जिससे हमें क्या मिलता है, रेमिटेंसेस। रेमिटेंसेस का मतलब होता है कि एक, जैसे कि मैं बताऊं कि ये ए पर्सन है और ये ए पर्सन यहां से चलकर यानी India से चलकर ये जाता है आ, Saudi Arabia यानी यूएई कह लेते हैं, यूएई में गया और यहां पर इसने जॉब करनी स्टार्ट करी। अब यहां से जब इसने जॉब करनी स्टार्ट करी तो इसने कुछ पैसा अर्न किया और वो पैसा अर्न करके वापस अपने देश में उसने भेज दिया। और ये जो पैसा जो आया ना, ये पैसा भारत में जो आया, इसी को कहा गया रेमिटेंसेस। आप जानकर हैरान होंगे या पता होगा तो बहुत अच्छी बात है, भारत जो है पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा रेमिटेंसेस, मतलब कि जो लोग बाहर काम कर रहे हैं वो सबसे ज्यादा रेमिटेंसेस भारत के अंदर आता है, इतना प्राप्त होता है। नंबर वन पे चलते हैं हमारे देश के जो बाहर नागरिक काम कर रहे हैं वो इतना धन भारत में भेज देते हैं कि कोई और देश जो हमारे आसपास भटकता भी नहीं है, उसका भी आंकड़ा मैं लेकर आया हूं, आपको बताऊंगा और आपको मतलब गर्व की बात होगी कि हम इतना सारा पैसा भारत के अंदर लेकर आ रहे हैं।
खैर, अब यहाँ पर एक एक करके बात कर लेते हैं जो आता है हमारे सामने ट्रेड को लेकर। अच्छा, इस ट्रेड को लेकर बात करते हैं, फिर हम ऑयल के ऊपर भी आते हैं, फिर हम रेमिटेंसीज जो भारत के जो भारत के जो लोग हैं वो बाहर का जो काम कर रहे हैं उनके ऊपर भी हम बात करेंगे, और जो भी जो जो नरेंद्र मोदी जी हैं उनको कैसे जो Gulf Countries ने इतना सारा अवार्ड्स दिए हैं उनकी भी हम बात करेंगे। देखिए, अब बात बोली गई है अकॉर्डिंग टू इंडियन एम्बेसी, देखिए ये किसी और ने नहीं, खुद इंडियन एम्बेसी ने बोला है, एम्बेसी ने बोला है रियाद में, कहा है कि जो गल्फ कॉर्पोरेशन काउंसिल है यानी जीसीसी है, जिसके अंदर कौन आता है, यूएई आता है, Bahrain आता है, Saudi Arabia आता है, Oman, Qatar और Kuwait आता है। इन्होंने कहा ये जो जीसीसी है has emerged as a major trading partner of India, यानी कि बहुत एक इंपॉर्टेंट पार्टनर है ये भारत का ट्रेडिंग के अंदर, यानी व्यापार के अंदर। और आने वाले टाइम के अंदर इन देशों में या फिर कहें कि इन्वेस्टमेंट का एक बहुत बड़ा पार्टनर के रूप में सामने आएगा ये जीसीसी। और जीसीसी में कौन आते हैं, ये सारे देश मैंने आपके सामने लिखा है। और जीसीसी के पास भैया substantial oil and gas reserve है भाई, जो हमारी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट होती है तेल की, वो ये पूरा करते हैं हमारे पास। अभी बताएंगे, आंकड़ा भी आपको दूंगा मैं। तो सबसे पहले व्यापार में आते हैं, हम यूएई की बात कर लेते हैं। यूएई जो है भारत का सब मतलब कि थर्ड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है इन 2021-22, मतलब कि 2021 और 2022 के आंकड़े बोल रहे हैं, जिसमें बोला गया है हम तीसरे नंबर पे सबसे ज्यादा जो व्यापार करते हैं वो यूएई के साथ करते हैं, और second largest for both exports 28 billion dollar and import 45 billion dollar. अब यहां पर अगर इंडिविजुअल इनको काउंट करें ना एक्सपोर्ट इंपोर्ट को, तो ये सेकंड नंबर पे आता है, लेकिन एक साथ चलता है तो यहां पर आता है हमारे सामने ये थर्ड लार्जेस्ट कंट्री। अब in term of total trade volume UAE जो है वो 72.9 बिलियन डॉलर का हमारे साथ व्यापार होता है इन दोनों देशों के बीच में, भारत और यूएई के बीच में। ये किसके बाद आता है? ये आता है यूएसए के बाद। जो यूएसए जो है और भारत के बीच में जो व्यापार होता है 1.19 ट्रिलियन डॉलर का होता है। और सब मतलब कि ये आ गया हमारे सामने यूएसए नंबर वन पर और चाइना आ जाता है नंबर टू पे, यानी कि जो यूएई है वो चाइना के बाद आता है। चाइना जो है हमारे देश का 1.15 ट्रिलियन डॉलर का व्यापार कर रहा है और UAE accounted for 6.6% of the total exports, मतलब कि जितना हम एक्सपोर्ट करते हैं बाहर किसी देश के अंदर, माने कि हमने 100 रुपए का सामान या फिर 100 सामान हमने बाहर देशों में भेज दिया, तो वहां पर 100 इस 100 सामान में से 6.6 सामान जो है वो अकेला यूएई में चला गया और एक्सपोर्ट हो गया। और 7.3% import of the last financial year. और अगर हम 100 सामान भारत के अंदर मंगा रहे हैं, भारत में हम लेकर आ रहे हैं दूसरे देश के अंदर, तो उसमें से 7.3 सामान जो है वो यूएई से होता है। और 68.4% since the previous year when international trade was impacted by the pandemic. अब ये जो इंपोर्ट है, एक्सपोर्ट है, ये इवन इंक्रीज ही हुआ है। कितना इंक्रीज हुआ है? 68.4%, मतलब बढ़ा ही है। इसको सिंपल भाषा के अंदर मैं आप लोगों को समझाऊं, अगर हमारे देश के बीच में, यूएई के बीच में 100 रुपए का व्यापार होता था, तो आज की डेट में वो 168.4 रुपीस का व्यापार पहुंच चुका है, यानी ये इंक्रीज हो चुका है। एक एग्जांपल के तौर पे मैंने समझाया ताकि आप इस परसेंटेज की टर्म को समझ पाए। ओके, ये तो हो गया यूएई जो थर्ड लार्जेस्ट आता है हमारे सामने। फिर आते हैं हम Saudi Arabia के ऊपर। Saudi Arabia जो है टोटल वॉल्यूम जो है हमारे साथ जो व्यापार हो रही है 2021-22 के जो आंकड़े वो कह रहा है 42.9 बिलियन डॉलर। भैया ये Saudi Arabia जो है भारत का चौथा सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है। तो आप देखिए नंबर वन पे यूएसए, नंबर टू पे चाइना और नंबर थ्री पे यूएई और नंबर फोर पे Saudi Arabia. तो यहां पर आप देखेंगे ना तो ये देखिए Gulf Countries, अब इनकी ना लाइन ही बनते चलेगी। अब देखिए Iraq आएगा इसके बाद, अब यहां पर देख लीजिए, इसको पूरा कर लेते हैं। ट्रेडिंग पार्टनर हो गया, फोर्थ नंबर पे आ गया। वाइल एक्सपोर्ट वर लो, हम इनके साथ एक्सपोर्ट कम करते हैं 8.76 बिलियन डॉलर का, जो हमारे टोटल एक्सपोर्ट का 2.07% होता है। और इंपोर्ट जो हम Saudi Arabia से करते हैं वो फोर्थ लार्जेस्ट है 34.1 बिलियन, जो 7% है हमारे टोटल इंपोर्ट का। अब यहां पर यह भी इंक्रीज हुआ है पिछले साल के मुकाबले 50%, यानी कि भाई अगर 100 रुपए का व्यापार होता था तो आज की डेट में एक सौ पचास रुपए का व्यापार होने लग गया Saudi Arabia और भारत के बीच में, ये इंक्रीज हुआ है। और ज्यादातर ये जो सामान है या फिर कहें ये सबसे ज्यादा हमारा प्रभाव होता है इस क्रूड ऑयल के ऊपर, क्योंकि हम यहाँ से बहुत ज्यादा इंपोर्ट करवाते हैं। अब बात करते हैं Iraq की। It was the fifth largest trading partner in 2021-22 at 34.3 billion dollar. अब देखिए यूएई, Saudi Arabia, फिर इसके बाद Iraq आ गया, लाइन टूट ही नहीं रही भाई, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, लगातार यही टॉप में चल रहे हैं हमारे साथ। तो यहां पर फिर Iraq, Qatar की बात कर लेते हैं। अभी जैसे Qatar में हमें देखने को मिला, जैसे ट्विटर पे जो मैंने देखा Qatar एयरवेज का, एयरलाइंस का जैसे बायकॉट चल रहा था, ट्रेंडिंग कर रहा था ट्विटर के ऊपर, सेम Qatar भी ट्रेंडिंग करवा रहा था, बायकॉट चले, बायकॉट जो इंडियन जो गुड्स हैं उनका बायकॉट कर रहा था, उनका बहिष्कार कर रहा था, ये भी ट्रेंडिंग चल रहा था। तो यहाँ पर एक बार इस Qatar की भी एक बार इंपॉर्टेंट जान लेते हैं। देखिए जो टोटल व्यापार जो होता है Qatar के साथ हमारा 15 बिलियन डॉलर का होता है, कुछ ज्यादा नहीं है, पूरे हमारे व्यापार का 1.4% ही हिस्सा आता है Qatar के पास। लेकिन देखिए ये छोटी सी जो कंट्री है, जो Qatar है, भले ही हमारा इंपोर्ट इसके साथ हो रहा हो, लेकिन सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट जो इसके साथ हमारी इंपॉर्टेंस है वो है यहाँ से हम जो नेचुरल गैस मंगाते हैं वो। देखिए अभी जो हमारे देश के वाइस प्रेसिडेंट हैं एम वेंकैया नायडू जी, वो तीन दिन की यात्रा पे गए थे Qatar की। और यहाँ पर जैसे जो रिश्ते जो हैं अभी हाल ही में जो वीकेंड के अंदर हमने देखा कि ये बातें बोली गई, कंट्रोवर्शियल इशू हुआ, तो ये सामने हमारे सामने आई। अब यहाँ पर जो बातें हमें पता चली वो ये है कि Qatar जो है वो 41% of India's total natural gas importer, मतलब कि जो हम मंगाते हैं गैस, जो बाहर से मंगाते हैं, 100 किलो गैस अगर हमने बाहर से मंगाई है तो उसमें से 41 किलो गैस अकेली हमने Qatar से मंगाई है। यूएई के यूएई से हम 11% हम गैस मंगाते हैं। तो इससे पता चलता है, देखिए सौ किलो सौ किलो गैस हमने बाहर से मंगवाई, जिसमें से 41 किलो गैस कहाँ से आ गई? Qatar से। 11 किलो गैस कहाँ से आ गई भैया? यूएई से। टोटल ये बन जाता है 52, यानी कि आधे से ज्यादा परसेंटेज तो हम यूरा Qatar और यूएई से गैस में हम नेचुरल गैस मंगा रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए हमारा देश जो है वो ऑयल डिपेंडेंट है, हम 84% जो ऑयल है, पेट्रोलियम है, हम बाहर से मंगाते हैं। और ये जो देश है, जो खाड़ी जो देश है, आपको हैरानी होगी 95% हमारी डिमांड को कंप्लीट करते हैं ये लोग। अब बात करते हैं how much oil does India import, कितना तेल हम बाहर से मंगा रहे हैं। देखिए 84% ऑफ इंडियाज पेट्रोलियम डिमांड है और ये सारी की सारी हम बाहर से पूरा कर रहे हैं। हमारे देश से सिर्फ और सिर्फ जो हमारे देश में जो तेल निकल पा रहा है वो सिर्फ और सिर्फ 16% है। यानी कि अगर देश के अंदर, भारत देश के अंदर अगर 100 गाड़ियां चल रही हैं तो हम 100 गाड़ियों में से सिर्फ सिर्फ 100 गाड़ियों, 16 गाड़ियों को ही चलाने में समर्थ हैं, इतना ही तेल हमारे पास है। बाकी की जो 84 गाड़ीज हैं, गाड़ी क्या, जो, जो भी गाड़ियां हैं उनको जो है हम बाहर से तेल मंगाकर उनको चलाते हैं। तो ऐसे समझो यहाँ पर, अब यहाँ पर हमें 239 million ton of oil petroleum import हम ये मंगाते हैं, दो सौ उनतालीस मिलियन टन ऑफ ऑयल हम इंपोर्ट करते हैं, जिसकी कीमत हमें पड़ती है 77 बिलियन डॉलर। एंड ये जो इंपोर्ट हम कर रहे हैं, बाहर से जो तेल मंगा रहे हैं, टोटल कंट्री के जो इंपोर्ट के अगर हिस्सा बात करूं, अगर हम 100 रुपए का इंपोर्ट करते हैं, 100 रुपए के इंपोर्ट में से लगभग 20% हिस्सा जो है वो इस पेट्रोलियम का है। यानी इतना ज्यादा हम जो है वो पेट्रोल को बाहर से मंगा रहे हैं। और ये सबसे बड़ा रीजन है कि हम काफी टाइम घाटे में ही रहते हैं, क्योंकि हमारे देश जो है वो ऑयल डिपेंडेंट है। आने वाले टाइम में जैसे हम इलेक्ट्रिसिटी को हमने बढ़ावा दे रखा है, इलेक्ट्रिक जो व्हीकल्स हैं उनको जैसे हम बढ़ावा दे रहे हैं, तो मे बी ये सब चीज़ें कम हो, लेकिन अभी फिलहाल जो है हम डिपेंडेंट हैं ऑयल के ऊपर और गैस के ऊपर। और India source crude oil from 42 countries 2021 22। देखिए आज की डेट की अगर हम बात करें तो भारत जो है वो क्रूड ऑयल जो मंगा रहा है वो तकरीबन 42 कंट्रीज से हम मंगवा रहे हैं। 2006 और 7 की बात करूं, ये जो देश थे वो 27 हुआ करते थे, अभी इंक्रीज हो गए हैं 27 से बढ़कर 42 देशों के साथ, 42 देशों से हम जो है वो क्रूड ऑयल परचेज कर रहे हैं। हाउएवर जो टॉप 20 सोर्सेज हैं भारत के जो जिससे हम ऑयल इंपोर्ट करते हैं वो जो टॉप 20 कंट्रीज हैं, जो सोर्स हैं, वो 95% हमारी डिमांड को कंप्लीट कर रहे हैं। और इन्हीं में टॉप टेन, 10 जो कंट्रीज हैं वो लगातार 15 सालों से 80% भागीदार रही हैं हमारे इंपोर्ट का ऑयल के अंदर। तो इससे पता चलता है कि ये जो Gulf Countries है वो कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ऑयल सेक्टर के अंदर, ट्रेड सेक्टर के अंदर। क्लियर? अब आइए बात करते हैं, देखिए उन्नीस, अ, दो हज़ार इक्कीस बाईस में largest exporter of oil to India was Iraq. Iraq हुआ करता था, जिसका शेयर आने वाले टाइम में गिर, अ, गिर गया 9% up from 9% in 2009 to 10 to 22% ये इंक्रीज हुआ है अभी, मतलब कि इसके ऊपर पाबंदी लगी थी, ये गिर गया था क्योंकि जो यूएस ने इसके ऊपर सैंक्शन लगाए थे, जिससे इसका जो हम यहाँ से सबसे ज्यादा जो तेल मंगा रहे थे वो आने वाले टाइम में हमने इससे कम कर दिया, क्योंकि जो यूएस ने इसके ऊपर सैंक्शन लगाए थे जिसके कारण हम मजबूर हो गए थे यहाँ से कुछ भी ना खरीदने के लिए। अब Saudi Arabia has accounted 17.18%। Okay, अब यहाँ पर हम बात करते हैं Kuwait हो गया, यूएई हो गया, ये मेजर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ओके सॉरी, यहाँ पर Iraq है, Iran की बात हो रही थी। Iran जो है वो second largest oil exporter to India in 2009 and 10। It share went to down less than 1% in 2021। मतलब कि 1% से भी जो हम कभी इनसे इतना ज़्यादा तेल मंगवाते थे वो 1% भी इनसे तेल नहीं मंगवाया 2020-21 में यूएस के सैंक्शन के कारण। ये अलग बात है, मैं Iraq और Iran में थोड़ा कंफ्यूज हो गया था, वो Iran की बात थी। Iraq जो है हमारे देश के अंदर ला-, the largest exporter of oil है भारत का, और ये जो है इंक्रीज हुआ है, 9% हुआ करता था 2009-2010 में, अभी बढ़कर ये 2000, अ, मतलब कि ये 20% हो चुका है 2021-22 के अंदर। Saudi Arabia जो है वो आता है हमारे सामने 17 टू 18% आता है ऑयल एक्सपोर्ट के अंदर, और Kuwait यूएई है, इनका थोड़ा बहुत रोल प्ले होता है भारत के अंदर, और Iran भी था जो सेकंड नंबर पे आता था, लेकिन इसका शेयर जो है वो 1% से भी नीचे चला गया था 2020-21 में जो सैंक्शन लगाए थे। क्लियर? उम्मीद करता हूँ ये सब चीजें आपको समझ में आ रही होंगी। तो ट्रेड हो गया, ऑयल हो गया। अब बात करते हैं जो भारतीय इन देशों के अंदर काम करते हैं वो कितना रोल, कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। देखिए, according to minister of, ministry of external affair data, हमारे देश के जो बाहर लोग काम कर रहे हैं, भारत के जो लोग हैं जिनके पास भारत की सिटीजनशिप है, उनकी संख्या है 13.46 मिलियन, यानी कि लगभग लगभग 1 करोड़ 35 लाख लोग जो हैं वो भारत से बाहर लोग काम कर रहे हैं जिनके पास भारत की सिटीजन है। अगर अब इनके अंदर मैं पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन मतलब इंक्लूड कर दूं, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन का मतलब होता है जो लोग भारत के थे लेकिन उन्होंने भारत से बाहर जाने के बाद दूसरी देश की नागरिकता को अपना लिया, लेकिन वो जन्मे भारत में थे, उनके जो माता पिता थे वो भारत के थे, यानी उनको कहा जाता है पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन। अगर इनको अगर हम मिला लें तो ये संख्या जो है 13.4 मिलियन से बढ़कर 32 मिलियन हो जाएगी। तीन करोड़ बीस लाख लोग जो हैं वो भारत के बाहर देशों के अंदर काम कर रहे हैं। अब काउंटिंग ओनली 13.4 मिलियन जो हमारे देश की बात कर लेते हैं, जो एनआरआईज हैं, Gulf has the largest number, सबसे ज्यादा ये काम कहाँ करते हैं, गल्फ के अंदर काम करते हैं। इस 13.4 मिलियन के अंदर जो यूएई के अंदर बात करूं तो 3.42 मिलियन, लगभग लगभग तीस चौ-, पैंतीस लाख, मतलब मैं कह रहा हूं कि 35 लाख जो लोग हैं वो यूएई के अंदर काम कर रहे हैं। Saudi Arabia, Saudi Arabia के अंदर 26 लाख लोग काम कर रहे हैं। Kuwait के अंदर 10 लाख लोग काम कर रहे हैं। तो देखिए कितना ज्यादा जो भारत के जो नागरिक हैं इन Gulf Countries के अंदर काम कर रहे हैं और यहीं से हमें रेमिटेंसेस मिल रहा है, क्योंकि ये पैसा कमाते हैं, भारत के अंदर वापस भेजते हैं, जिससे भारत को ही आमदनी हो रही है। तो काफी अच्छी चीज है ये। तो ये एक रोल प्ले करता है हमारे लिए। बहुत ज्यादा जो जनसंख्या के अंदर लोग यहाँ पर जाते हैं। अब आपको पता है यूएई के अंदर जाना, देखिए आप कनाडा को अगर कंपैरिजन करते हैं तो वहां पर एक अलग प्रोसीजर चलता है, वहां पर एक एग्जाम क्रैक करना पड़ता है तब वहां पर जाया जाता है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर जिसको जाना वो आसानी से जा सकते हैं। जो ट्रेन, ट्रेन क्या कह रहा हूँ सॉरी, जो प्लेन है उस टिकट जो प्लेन की जो टिकट होती है वो इतनी महंगी भी नहीं होती, बहुत आसानी से चीज़ें वीज़ा भी मिल जाता है और आसानी से यहाँ पे अपना काम भी मिल जाता है। तो ये एक रीज़न होता है कि ज़्यादातर लोग यहाँ पर प्रेफर करते हैं। क्लियर। अब आते हैं in term of remittances. Remittances के अंदर बात करते हैं कि भारत के पास कितना पैसा आता है, ये जो लोग भारत के बाहर काम कर रहे हैं, जो भारत के हैं। तो देखिए 2020 के आंकड़े हैं, 2020 के ये world bank data, world bank ने खुद ये डेटा पर निकाला है। उसने कहा है कि 83.15 बिलियन डॉलर, देखिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 83.15 बिलियन डॉलर जो हैं ये लोग भारत के बाहर जो काम कर रहे हैं भारत में भेज रहे हैं, इतना रुपया, इसको रेमिटेंसेस करते हैं। इतना रुपया कौन सा देश भेजता है? कोई भी नहीं भेजता। हम नंबर वन पे आते हैं, ध्यान रखना, हम नंबर वन पे आते हैं। नंबर टू पे जो आता है वो मैक्सिको आता है, जो 42.9 बिलियन डॉलर ले पाता है रेमिटेंसेस के नाम पर। और ये हमसे आधा, हमसे देखिए हम लगभग 83 है, 83, और हमसे आधा है ये, मतलब जो सेकंड नंबर पे है उसमें और हमारे अंदर तो गैप भी बहुत ज्यादा है भाई, इसको डबल करना पड़ेगा जब जाके हमारे पास पहुंचेगा। तो यहां पर the largest contributor of huge Indian diaspora in the Gulf, देखिए सबसे ज्यादा जो गल्फ है वो काफी जो Gulf Countries हैं, जो Gulf region है, उनके अंदर इंडियन जो है वो बहुत ज्यादा जनसंख्या के अंदर है। और in a bulletin of November 2018 its last on this subject, Reserve Bank of India said GCC country जो है वो, जीसीसी कंट्री की बात कर रहा हूं, 50% जो टोटल 69 बिलियन रेमिटेंसेज आया था हमने रिसीव किया था 2016-17 के अंदर, जो 69 बिलियन डॉलर हमने लिए थे रेमिटेंसेज के नाम पर भारत में भेजे गए थे भारत के लोगों के द्वारा जो बाहर काम कर रहे हैं, जो इन Gulf Countries में काम कर रहे हैं। जीसीसी का जो परसेंट था, यहाँ पर लोग काम करने वाले थे, यहाँ से 50% मतलब ये 69 70 पकड़ लेते हैं, 35 यानी 35 बिलियन डॉलर जो है वो इन कंट्रीज में काम करने वाले लोगों ने भारत के अंदर भेजा था। यूएई का अगर मैं बात करूं, यूएई जो है वो 26.9%, Saudi Arabia जो है वो 11.6%, Qatar जो है वो 6.4%, Kuwait जो है वो 5.5%, Oman जो है वो 3%, और यहाँ पर beyond GCC remittances from US accounted for 22.9%, second only to the UAE. मतलब कि अगर बात करें, देखिए सबसे ज्यादा रेमिटेंसेज हमें जीसीसी से ही मिलता है, Gulf Countries से ही मिलता है, और हमारे जो देश के जो नागरिक हैं वो सबसे ज्यादा यहीं पर ही काम कर रहे होते हैं। तो अब इस चीज को समझना है कि अगर सब चीजें सही ढंग से नहीं करेंगी तो हमारा ट्रेड हो गया, हमारा ऑयल हो गया, जो हमारे लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं, जो हमें रेमिटेंसेज मिल रहा है, ये सारी चीजें कितनी ज्यादा प्रभावित होती हैं, इस चीज को समझना है। और यहाँ पर ये चीजें आपके सामने रखी हुई हैं, आप इससे समझ सकते हैं। ओके, अब बात कर लेते हैं what has the what has been the PM's outreach to these countries. अब प्रधानमंत्री की तरफ से बात करते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को इन कंट्रीज के अंदर कैसे जो एक हाईएस्ट सिविलियन ऑनर होता है, जैसे हमारे देश के अंदर भारत रत्न है, पद्मश्री है, पद्म विभूषण है, ये जो हाईएस्ट जो सिविलियन ऑनर होता है, कैसे इन मुस्लिम कंट्रीज ने जो हमारे देश के प्रधानमंत्री है नरेंद्र मोदी जी को दिया है, सम्मान दिया है। तो देखिए 2014 में पावर में आने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्पेशल फोकस किया था अपने रिश्ते सुधारने के लिए जो Gulf Countries हैं उनके साथ, और डेफिनेटली हमारे बहुत अच्छे रिलेशन है और अभी भी बहुत ज़्यादा अच्छे रिलेशन हैं। और इन्होंने दिसंबर 2019 में एक रैली के अंदर कहा था कि why is Modi given so much support by Muslim countries, क्योंकि हमारे रिश्ते बहुत ज़्यादा अच्छे थे इनके साथ। Today India has the best ever relation with the Gulf country in its history. और आज की डेट में बात करें तो हमारे देश के इन Gulf Countries के साथ बहुत ज्यादा अच्छे रिलेशन बन गए हैं। He said Palestine हो गया, Iran हो गया, Saudi Arabia हो गया, यूएई हो गया, जॉर्डन हो गया, उन्होंने अपने मतलब कि बहुत सारी कंट्रीज ने अपने हाईएस्ट सिविलियन ऑनर जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिए हैं। अभी आपको मैं लिस्ट भी दिखाने वाला हूं। देखिए यहाँ पर ऑर्डर ऑफ अब्दुल्ला एल अल सऊद, शायद ये नाम मुझसे प्रोनाउंशिएट ना हो पाए, ये देख लेना आपके सामने लिखा हुआ है, जो Saudi Arabia का नॉन मुस्लिम डेजिग्नेटर्स हैं, तो हाईएस्ट, हाईएस्ट ऑनर है जो 2016 में दिया गया था। यहां पर order of Ghazi Amir Amanullah Khan highest civilian honour है, ये जो अफगानिस्तान के द्वारा दिया गया था 2016 में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिए गए हैं सारे अवार्ड। यहाँ पर grand collar of the state of Palestine award highest honour है पैलेस्टीन का, जो दिया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दो हज़ार के अंदर। Order of Zayed award highest civilian honour है यूनाइटेड अरब इमारात का यानी यूएई का 2019 में दिया गया था। Order of the distinguished rule of Nishan Izzuddin जो हाईएस्ट ऑनर है मालदीव का जो दिया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को 2019 में। King Hamad order of Renaissance this ये जो है Bahrain के द्वारा मतलब दिया गया था हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। तो देखिए कितने सारे अवार्ड जो हैं इन मुस्लिम कंट्रीज के द्वारा या Gulf Countries के द्वारा हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिए गए। तो इससे ये पता चलता है कि कितने अच्छे रिलेशन हैं हमारे इन Gulf Countries के साथ। अब देखिए जैसे ही मोदी जी जो पावर में आए थे, इनकी गवर्नमेंट जो है वो सत्ता में आई थी, तो इन्होंने बहुत यात्राएं की थी यूएई की 2015 के अंदर, 2018 के अंदर, 2019 के अंदर, और अबू धाबी के जो क्राउन प्रिंस हैं वो भी भारत के अंदर आए थे 2017 में, 2018 में। मोदी जी, मोदी जी हैं जो नरेंद्र मोदी जी हैं जो पीएम हैं, वो Qatar और Iran में गए थे 2016 में ही। Saudi Arabia में इन्होंने ट्रिप की थी 2016-19 में, 2018 में वो Jordan, Palestine and Oman beside UAE become the first, ये बड़ा काफी इंपॉर्टेंट बात है, भारत के प्रधानमंत्री become the first prime minister to visit Palestine territory of Ramallah. मतलब कि देखिए ये भारत के पहले प्रधानमंत्री बन गए जो पैलेस्टीन गए थे, पैलेस्टीन की जो टेरिटरी है रामल्ला वहां पर जाकर आए हैं। तो इससे ये देखिए, ये अगर हम जा रहे हैं यानी कि भारत के प्रधानमंत्री जा रहे हैं, ऐसा नहीं कि केवल वही जा रहे हैं, यहाँ से भी जो जो Gulf Countries हैं यहाँ से भी हमारे देश के अंदर बहुत सारे जो यहाँ के क्राउन प्रिंस हैं वो आते ही रहे हैं, जिससे ये रिलेशन का हमें बहुत ज़्यादा पता चलता है। और इवन जो एक कोविड नाइन्टीन का जो दौर था उस वक्त भी हमारे रिलेशन कमज़ोर नहीं हुए, बल्कि इसमें इंक्रीज ही हुए थे। On his trip Modi has also visited some of the most important mosque, मतलब कि जो मस्जिद है उनके अंदर भी जो है वो जाकर आए थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। मैं आपको इमेज दिखा देता हूँ, देखिए Sheikh Zayed Grand Mosque in Abu Dhabi 2015 की ये जो इमेज देखेंगे वहां पर गए थे। सुल्तान कुबास कुबास कबूश कबूश शायद ग्रैंड मॉस्क इन मस्कट 2018 के अंदर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी यहाँ पर भी गए थे, जिससे ये पता चलता है कि हमारे रिलेशन इन कंट्रीज के साथ जो Gulf Countries हैं उनके साथ कैसे हैं। तो उम्मीद करता हूं ये कंप्लीट टॉपिक जो है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा क्यों इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती हैं Gulf Countries हमारे लिए। और जैसे बायकॉट की चीज़ें चल रही थी, कोई Qatar एयरवेज का बायकॉट कर रहा था, ये सब चीज़ें जो है एक तरीके से पॉलिटिकल एजेंडा मैं कह सकता हूँ। वरना हमारे देश की हमारी टॉप प्रायोरिटी जो रहती है कि हमारे देश की जो लोग हैं वहाँ पे काम कर रहे हैं उनकी सुरक्षा बनी रहे, हमारे देश का व्यापार बहुत अच्छे से इन देशों के साथ चलता रहे, इन सब चीज़ों को हम बहुत ध्यान में रखते हैं। उम्मीद करता हूँ ये पूरा जो लेक्चर है, पूरी जो वीडियो है वो बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो गई होगी। और पीडीएफ की टेंशन नहीं लेना या लिखने की भी टेंशन नहीं लेने का, आपको एक टेलीग्राम का एक चैनल दिया मिलेगा, ओ लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, हर बार बोलना ना पड़े ये सब चीज़ें कर दिया करो। और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching this video.